दोस्तों नमस्कार, TV1 India के खास कार्यक्रम सवाल है में आपका बहुत बहुत स्वागत है। जैसा कि आप जानते हैं कि भारत को हिंदू राष्ट्र बनाने की मांग चल रही है और इस मांग में अग्रणी भूमिका जो निभाने वाली संस्था है वो sanatansanstha और हिंदू जनजागृति समिति। इस वक्त हमारे साथ sanatansanstha के राष्ट्रीय प्रवक्ता ChetanRajhans साहब मौजूद हैं। आज हम इनसे जानने की कोशिश करेंगे, इनसे सवाल हम पूछेंगे कि आखिर एक सेकुलर देश भारत को हिंदू राष्ट्र बनाने की जरूरत क्यों है। इससे जुड़े तमाम सवाल उभरेंगे और हम सभी सवालों पर आपसे जवाब जानने की कोशिश करेंगे। सर, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
बहुत धन्यवाद।
सबसे पहला सवाल हम यहीं से शुरू करते हैं कि आप भारत को, जिस भारत को संविधान ने सेकुलर राष्ट्र के तौर पर आ, माना है, उस राष्ट्र को आप हिंदू राष्ट्र बनाने की मांग कर रहे हैं, वजह क्या है और उसकी जरूरत क्यों आ गई है?
जी जी। वस्तुतः क्या होता है कि डेमोक्रेसी जब होती है तो इक्वालिटी बहुत महत्वपूर्ण होती है। किसी भी सिटीजन्स के लिए इक्वालिटी का महत्व है और हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में भी इक्वालिटी यानी समानता का तत्व बताया है, समानता का प्रिंसिपल बताया है।
हम्म। हम्म।
तो जब भारत के बाद भारत के सिटीजन्स की बात होती है तो विशेष रूप में तो हिंदू रिलीजियस पीपल्स है या सिटीजन्स है, उनके स्वाभिमान या उनके कॉन्स्टिट्यूशनल राइट्स के विषय में भी चर्चा होनी आवश्यक है।
हम्म। हम्म।
हमने पिछले 70-75 वर्षों में ये देखा है कि जब कॉन्स्टिट्यूशन राइट्स की चर्चा होती है तब हिंदू कहीं ना कहीं जो है जो है दोहरी नागरिकता के यहाँ चला जाता है।
हम्म।
आर्टिकल 28 है कि जहाँ स्पष्ट रूप में कहा गया है कि किसी भी धर्म जो है उसकी पढ़ाई हमारे शिक्षा संस्थानों से नहीं की जा सकती, परंतु आर्टिकल 30 में सेविंग क्लॉज दिया गया है कि भाई अल्पसंख्यक समुदाय अपने मजहबी एजुकेशन इंस्टीट्यूट चला सकता है और अपनी मजहबी एजुकेशन दे दिया दे सकता है।
हम्म। नहीं की जानी चाहिए, बिल्कुल। हम्म, हम्म।
तो मदरसाएं हो सकती है, वहाँ कुरान हदीस को पढ़ाया जा सकता है, सरकार उनको अनुदान दे सकती है, या फिर चर्च के स्कूल हो सकते हैं, वहाँ बाइबल पढ़ाया जा सकता है, परंतु हम गीता जी का जो पाठ है वो हम स्कूलों से पढ़ाए नहीं सकते हैं। तो इसके कारण क्या है कि पिछले 75 वर्षों से एक तबका हिंदू समाज जो एक बड़ा समुदाय है भारत का, वो धर्म शिक्षा से वंचित है, वो नास्तिकता की ओर बढ़ रहा है और बाकी समुदाय जो है अपनी दृष्टि से धर्म की बढ़ोतरी कर रहे हैं।
वंचित है, हम्म, हम्म।
आर्टिकल 32 की बात है जहां सुरक्षित जीवन देने का जो एक आश्वस्त वचन जो है वो हमारा कॉन्स्टिट्यूशन देता है, परंतु उस कॉन्स्टिट्यूशन में ये देने के बावजूद भी आज कश्मीर का हिंदू जो है भारत के अलग अलग क्षेत्रों में बिखरा हुआ है, उसका कोई वचन उसका ये नहीं है।
हम्म, दिया गया है। हम्म, हम्म। बिखरा हुआ है। हम्म,
यहाँ अल्पसंख्यक आयोग है, परंतु बहुसंख्यकों के लिए आयोग क्यों नहीं, यदि समानता का तत्व है तो?
हम्म। बिल्कुल, हम्म।
उनकी सुरक्षा का जीवन भी अभिवचन भी तो कॉन्स्टिट्यूशन ने ही दिया है।
हम्म।
और आगे जाके मैं बताना चाहूंगा, ये सीएए एक्ट आया था हाल ही में, तो उस समय जो वहाँ का हिंदू है वो भाग के यहाँ आया था, अफगानिस्तान से हो, पाकिस्तान से हो या बांग्लादेश से, वो शरणार्थी हिंदू है।
हम्म। हम्म। बिल्कुल, हाँ।
उसको जो है एक सुरक्षित जीवन देने का यदि वचन हमारा एक कोई कानून बना रहा है तो उसको विरोध हो रहा है।
हम्म। हम्म।
कश्मीर से आज हमें भगाया गया, उनको सुरक्षित रखने के लिए कोई नहीं है। आगे जाके यदि हिंदुओं को कहा यानी भूमि चाहिए पूरे विश्व के हिंदुओं को, पूरे विश्व ने निश्चित कर लिया कि हमारे यहाँ हिंदू नहीं रहेगा, तो हिंदू जाएगा क्या?
हम्म।
अरबी समंदर में जाएगा, क्योंकि ये तो सेकुलर राष्ट्र है।
बिल्कुल।
तो हम इसीलिए चाहते हैं कि ये सेकुलर राष्ट्र बना, हमारी व्यवस्था, हमारे खून में ही सेकुलरिज्म है, हम जो है सेकुलरिज्म को मानते हैं, परंतु इसका अर्थ ये नहीं है कि किसी का तुष्टिकरण हो और हिंदू समाज को दोहरी राजनीति या दोहरी राजनीति से उस उपेक्षित हो।
हम्म, हम्म, हम्म। हम्म। दोहरी, हाँ, उपेक्षित हो, हाँ। हम्म, हम्म।
तो इसी दृष्टिकोण से हिंदू राष्ट्र की मांग है और ये कॉन्स्टिट्यूशनल मांग है, हमारी निसर्गता मान है, प्रकृति के दृष्टिकोण से मांग है, क्योंकि पार्टीशन हुआ था तो धर्म के आधार पर हुआ था, तो हिंदू राष्ट्र होना चाहिए।
हम्म, हम्म। धर्म के आधार पर हुआ था। क्या आपको चुनौतियां लग रही हैं इतने, जैसे आपने खुद जिक्र किया कि 75 सालों से जो एक बहुसंख्य हिंदू समाज है उपेक्षित है, जबकि वहीं दूसरी तरफ अल्पसंख्यकों के लिए उनके धर्म के हिसाब से शिक्षा देने का प्रावधान किया गया है, तो इसमें सरकारों की भूमिका किस तरह से आपको दिख रही है, जो खासकर केंद्रीय सरकारें रही हैं और जो 75 सालों में जिस तरह से संविधान को लेकर एक बहुसंख्य समाज को उपेक्षित रखा गया है, क्या इसके पीछे की मानसिकता है?
जी। जी। नहीं, वस्तुतः यही था कि सबसे पहले तो तुष्टिकरण की नीति जो थी, क्योंकि वोट बैंक हमारे यहाँ सबसे बड़ा मुद्दा माना जाता है राजनीति में।
हम्म, हम्म। हम्म।
एक वोट बैंक जो होती है उसी को जो है फॉलो करने के लिए हमारे यहाँ राजनीति चलती है और इसमें सबसे बड़ा हिंदू समाज का यही राजनीतिक दृष्टिकोण से अवेयरनेस नहीं रहा कि वो एकत्रित थे, लेकिन एक अल्पसंख्यक समुदाय ने अपनी राजनीति को, वोट बैंक को जो है निश्चित करके रखा था।
हम्म। हम्म।
जैसे मैं केरल में हाल ही में गया था, तो केरल में मैंने देखा कि वहाँ का केरल एक ऐसा पॉपुलेशन स्टेट है कि जहाँ thirty percent Christian people population है, थर्टी परसेंट मुस्लिम पॉपुलेशन है और फोर्टी परसेंट हिंदू पॉपुलेशन है।
हम्म, हम्म। हिंदू, हाँ।
लेकिन थर्टी परसेंट क्रिश्चियन जो है वो कांग्रेस को ही वोट देती है, क्योंकि वहाँ की राजनीति कांग्रेस की क्रिश्चियन प्रोमिनेटेड है।
अच्छा। हम्म, हम्म, हम्म।
वहाँ का तीस परसेंट जो मुसलमान समुदाय है वो कम्युनिस्ट पार्टी को ही वोट देता है, क्योंकि कम्युनिस्ट पार्टी की राजनीति जो है मुस्लिम, और फोर्टी परसेंट हिंदुओं का कोई विचार ही नहीं करता है।
अच्छा।
यही स्थिति भारत में कम अधिकतर स्तर पे पूरे भारत में है।
हम्म। हम्म, हम्म।
तो इसीलिए भारत के जो राजनीतिक पार्टियां हैं, हम लोग तो कि उनके यहाँ जागृति के दृष्टिकोण से पिछले 10-20 वर्षों से जो जो एक अभियान चल रहा है, भारत के तमाम हिंदू संगठन उसमें काम कर रहे हैं।
हम्म। हम्म, हम्म।
और एक अच्छा अवसर आज हमें यहाँ दिख रहा है कि आज जो है भारत के अलग-अलग क्षेत्रों में एक पॉलिटिकल अवेयरनेस हुआ है, एक hindutva के नाम पर सत्ताएं बदल रही है, सरकारें बदल रही है।
हम्म। हम्म। हम्म।
आज महाराष्ट्र का उदाहरण लीजिए आप, महाराष्ट्र में hindutva के नाम पर पहली दफा सरकार बदली है, एक बगावत हुई है।
हम्म, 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 बिल्कुल। हम्म, हम्म, हम्म। हम्म, आपने जिक्र कर दिया, मेरा सवाल एक्चुअली आने वाला था, आपने उसको आधार दे दिया। जिस तरह से महाराष्ट्र में सिर्फ hindutva के नाम पर जिस तरह से सत्ता परिवर्तन हुआ है, ऐसा खुले तौर पर कहा गया बगावत करने वाले एक पार्टी के लोगों ने खुद कहा कि पार्टी के मुखिया ने hindutva की जो आइडियोलॉजी है, जो विचारधारा है, उसको त्याग दिया है, इसलिए हमें उसे बचाने के लिए पार्टी से इस्तीफा देना पड़, पार्टी से हमको बगावत करनी पड़ रही है और नई सरकार बनानी पड़ रही है। आपको लगता है अब hindutva जो है अपरिहार्य हो गया राजनीति के लिए, चाहे कोई भी पार्टी हो, चाहे शिवसेना हो आज बगावत करके जो नई सरकार बनाई है, या कांग्रेस हो?
बिल्कुल जी देखिए, एक अवेयरनेस जो पॉलिटिकल अवेयरनेस बढ़ा है उसका एक स्वच्छ रूप में दिखा, उदाहरण के रूप में बताना चाहूँगा कि माननीय ठाकरे साहब की जो शिवसेना पार्टी है उन्होंने भी hindutva का झंडा लहराया था।
हम्म हम्म
आपको बताएं, जब सरकार गिर रही थी उस समय भी उन्होंने एक संभाजी नगर का नाम जो है, यानी औरंगाबाद का जिले का नाम संभाजी नगर कर दिया, क्योंकि एक हिंदू विचार का उसमें प्रबलता थी।
हाँ संभाजी नगर किया, हाँ। हम्म हम्म हम्म
शिंदे गुट ने तो घोषणा कर दी हम hindutva के लिए सत्ता बदल रहे हैं।
हम्म
आपने देखा होगा मनसे पार्टी आज वो छत्रपति शिवाजी महाराज जी के नाम पर राजनीति कर रही है, उनका राजमुद्रा जो है उन्होंने पॉलिटिकल चिन्ह बनाया है।
बिल्कुल, हाँ हाँ हाँ।
आप राहुल गांधी को जाके देखिए, वो जनेवा डाल रहे हैं, अपना गोत्र बता रहे हैं।
हम्म
प्रियंका वडेरा गांधी जो आज तक क्रिश्चियन मिशन दिख रही थी पर्सनालिटी, आज काशी के विश्वनाथ में जाके वहाँ जो है अभिषेक कर रही है।
हम्म हम्म
तो ये जो तमाम राजनीति है, या ममता बनर्जी को जाके दुर्गा पूजा में हर साल आप पूजा करने लगी है, तो राजनीति में कहीं ना कहीं hindutva की परिछाया दिखने लगी है, क्योंकि हिंदू अब जाग रहा है और उसमें ये सारी पॉलिटिकल पार्टियों को लगने लगा है कि अब हिंदू अनिवार्यता है।
दुर्गा पूजा में, हाँ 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 बिल्कुल। हम्म
मैं कल आपको एक उदाहरण देना चाहूँगा।
हम्म
गुलाम नबी आज़ाद जी का एक कल प्रेस हुआ, सभा हुआ कश्मीर में।
हम्म हम्म कश्मीर में, हाँ।
उन्होंने कहा कि हमारी पार्टी हिंदुस्तानी होगी।
ओ
देखिए, उन्होंने आज तक वो उन्होंने कहा कि मेरा पार्टी का नाम ना उर्दू में होगा ना इंग्लिश भाषा में होगा, हमारी हिंदुस्तानी पार्टी होगी।
हम्म हम्म
देखिए, हिंदुस्तानी, हिंदू शब्द हिंदू है, स्थान शब्द संस्कृत है, ये दोनों शब्दों को एकत्रित करके उन्होंने कहा कि हिंदुस्तानी होगी, ना उर्दू शब्द का प्रयोग हम नहीं करेंगे।
हम्म बिल्कुल। हम्म
देखिए, कश्मीर में जहां बहुसंख्यक हिंदू समाज, मुस्लिम समुदाय है, वहां का राजनेता भी ये कह रहा है कि हम हिंदू पॉलिटिक्स की ओर जाएंगे। तो ये एक बड़ा अपने आप में बदलाव है भारत की राजनीति में।
हम्म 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 हम्म, बहुत बड़ा बदलाव है। सिर्फ इसलिए बदलाव है कि वोट चाहिए और बहुसंख्य समाज अब नाराज हो रहा है जो उनकी उपेक्षा करेंगे, इसलिए ये परिवर्तन हो रहा है कि वाकई जो उनको लग रहा है कि कहीं ना कहीं हिंदुइज्म को बचाए रखना जरूरी है।
नहीं, वो वास्तव में देखा जाए तो राजनीति जो चलती है वो वोट बैंक पे ही चलती है।
आपकी नजर में क्या है? हम्म हम्म
hindutva के लिए किसी भी राजनीतिक पार्टी को, राजनीतिक पार्टियां मतलबी होती है, स्वार्थ स्वार्थ पे चलती है, तो उनसे अलग अपेक्षा नहीं की जा सकती, लेकिन वो वोट बैंक पे चलती है।
हम्म हम्म
और जिस प्रकार से हिंदू समाज पॉलिटिकली अवेयर हुआ है, तो उसी कारण इस प्रकार का जो एक बदलाव राजनीति में दिख रहा है उसका ये कारण है।
हम्म हम्म
बाकी वास्तव में देखा जाए तो कोई hindutva को बदलना है या hindutva के लिए कुछ करना है, ऐसा कोई मनोभाव बहुत कम होता है।
हम्म ऐसा। हम्म।
hindutva का कोई बहुत बड़ा भला ये राजनीतिक पार्टियां करेंगी या हिंदुज्म को बहुत ज़्यादा प्रचार प्रसार में योगदान देंगी, ऐसा अभी दूर तक नहीं लगता। लेकिन निश्चित तौर पर जो उपेक्षित हिंदू समाज है उसकी चिंता जरूर है, क्योंकि अगर अगर वो उपेक्षित अगर रहेगा तो निश्चित तौर पर राजनीतिक तौर पर ये पार्टियों के लिए नुकसानदायक हो सकता है और शायद इसीलिए ये रुझान जो है इस तरफ बड़ा है।
जी जी जी।
मैं कुछ घटनाओं की तरफ आपका ध्यान थोड़ा सा ले जाना चाहता हूँ और मैं पूछना चाहता हूँ, आजकल देश में हिंदुज्म के नाम पर एक तरह का हिंसा की घटनाएं होने लगी हैं।
जी।
आपने देखा होगा राजस्थान में हालिया जो घटना हुई, सर कलम कर दिया गया, ये एक खतरनाक स्थिति की तरफ इशारा कर रहे हैं।
जी, कन्हैया लाल।
आप इस तरह की चीजों को कैसे आप देख रहे हैं, सिचुएशन को कैसे देख रहे हैं?
देखिए, सबसे पहले तो हमने सभी ने सजग और सतर्क होने की आवश्यकता है, क्योंकि एंटी इंडिया फोर्सेस जो है इस समय बहुत बड़ी पनप रही है और इस्लामिक स्टेट किसी को बनाना है, किसी को जो है रोम राज्य बनाना है, किसी को नक्सलाइट स्टेट बनाना है, किसी को जो है एक प्रकार से कम्युनिस्ट स्टेट बनाना है, तो सबके एजेंडे भिन्न हैं और ये सारे लोग जो है लोकतंत्र के नाम पर खून खराबा कर रहे हैं या तो लोकतंत्र का आधार लेके खून खराबा कर रहे हैं और ये सबसे बड़ी चिंता का कारण है।
हम्म। हम्म, हम्म। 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 हम्म, हम्म। हम्म। हम्म, हम्म। हम्म। हम्म, हम्म। हम्म।
जो हिंसा वहाँ राजस्थान का आपने जिक्र किया या मैं झारखंड का जिक्र करूंगा कि जहां एक छोटी सी लड़की अंकिता, दोस्ती नकार देने पर उस शाहरुख ने जाके उसका जो है उसको उसकी हत्या कर दी।
राजस्थान में, हाँ। अंकिता, हाँ। हम्म। हत्या कर दी, हाँ।
ये तो बड़ा गंभीर मामला है, क्योंकि इस दोस्ती के पीछे कोई प्रेम नहीं है, इस दोस्ती के पीछे एक षड्यंत्र है धर्मांतरण का।
हम्म, हम्म। हम्म। हम्म, हम्म।
अपनी बेटियां जो है हिंदू समाज की बेटियां किसी अन्य समाज के लिए जीन बैंक है और इसीलिए जो है उसको जो है फुसलाया जा रहा है, उसको बहकाया जा रहा है और इसके पीछे एक षड्यंत्र है।
हम्म, हम्म।
और आपको पता है कि दो तीन वर्ष पहले योगी सरकार ने एक कानून, वहाँ धर्मांतरण बंदी कानून इसीलिए बनाया था कि ये जो झारखंड जैसी घटनाएं ना हो।
हम्म। हम्म, हम्म, हम्म।
तो मुझे लगता है कि हम लोगों को सजग होने की आवश्यकता है, क्योंकि अब लोकतंत्र के नाम पर हिंसा होने लगी है।
हम्म, बिल्कुल।
इसके पहले केवल आरोप या प्रत्यारोप की भाषा में ये कार्य होता था, परंतु अब ये जो एजेंडे है, पॉलिटिकल एजेंडे, किसी को कम्युनिस्ट स्टेट बनाना है, किसी को इस्लामिक स्टेट बनाना है, किसी को क्रिश्चियन स्टेट बनाना है, तो भारत की ये रणभूमि बन चुकी है और हिंसा का मार्ग अपनाया जा रहा है।
प्रत्यारोप होते थे, बिल्कुल। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
ये बड़ा गंभीर है।
गंभीर है। आपने कहा कि उत्तर प्रदेश सरकार ने ऑलरेडी धर्मांतरण जो प्रतिबंधक कानून बना दिया है, आप लोग महाराष्ट्र में इसकी मांग कर रहे हैं, क्या इसके पीछे का मकसद है कि धर्मांतरण प्रतिबंधक कानून होना चाहिए?
जी।
और क्या यूपी के अलावा भी किसी और राज्य ने इस तरह के कानून बनाए हैं?
नहीं, बिल्कुल आ, मैं बताना चाहूँगा कि गुजरात में पहले मोदी जी जब सीएम थे वहाँ, तो वहाँ पहले इस प्रकार का कानून बना था, फिर उस पर और काम होकर यूपी में अच्छा कानून बना, जिसका रिप्लिका हरियाणा में हुआ, मध्य प्रदेश में हुआ।
हम्म। अच्छा। हम्म।
और ये कानून जो है सशक्त कानून है मेरी दृष्टि से।
हम्म।
मैं बताना चाहूँगा कि महाराष्ट्र की स्थिति जो है आज की बड़ी बदतर स्थिति है। मैं पालघर जिले में पिछले तीन चार दिनों से था।
हम्म।
पालघर जिला यही मुंबई से सटीक है, जो अपर महाराष्ट्र का इलाका माना जाता है।
हम्म। हम्म।
सबसे ज़्यादा महाराष्ट्र में कन्वर्जन इसी जिले में होता है, पालघर जिले में।
पालघर में। अच्छा। हम्म।
मैं आठ अगस्त की जिक्र, आठ अगस्त को वहाँ एक वनवासी महिला, वनवासी क्षेत्र है, सारा जंगलों में रहता है समुदाय, डहानू हो, तलसारी हो, जवार हो, विक्रमगढ़ हो, ये चारों जो सेक्ट है वहाँ वनवासी क्षेत्र है।
हम्म। बिल्कुल, हाँ, हाँ।
और वहाँ क्रिश्चियन मिशनरी जाके, प्रीचर्स जाके लोगों को छल बल और प्रलोभन के द्वारा वहाँ मिशनरी जो है प्रचार कर रहे हैं, प्रीचरिंग कर रहे हैं।
हम्म।
आठ अगस्त को उस महिला को उन्होंने जबरन पैसे दे के आपका धर्मांतरण हम करेंगे, आपका जो है दुख पूरा हो जाएगा, इस प्रकार से प्रलोभन देने का प्रयास किया।
हम्म।
उस समय पुलिस पहुंची, उसने कंप्लेंट किया और उन चारों को अभी अरेस्ट हुआ है।
हम्म, हम्म, हम्म। अच्छा।
तो ये घटनाएं महाराष्ट्र में हो रही हैं। हमने हाल ही में एक सूचना अधिकार के तहत एक जानकारी मांगी थी कि महाराष्ट्र में इस्लाम के नाम पर धर्मांतरण जबरन हो रहा है, ऐसी लड़कियों ने तकरार की है क्या? तो बाईस तरह की जगह की तकरार हमें मिली है सूचना के अधिकार तो महाराष्ट्र से।
अच्छा, महाराष्ट्र से। हाँ।
तो ये जो बात है कि यहाँ कहीं ना कहीं मुस्लिम समुदाय भी कहीं ना कहीं, या जो फैनेटिक मुस्लिम समुदाय है, जो हम हम लोग सभी समुदाय को तो कलंकित नहीं कहेंगे, लेकिन जो फैनेटिक समुदाय है वो जो है वो कहीं ना कहीं हमारी लड़कियों को जो है, बेटियों को जो है बहलाया रहा है और जो है उनको जो है धर्मांतरण का शिकार बना रहा है।
हम्म, हम्म। फैनेटिक्सम, बिल्कुल, हाँ। हम्म। हम्म, हम्म।
तो हमने यही सोचा है, क्योंकि एक व्हाइट बेल्ट, अभी मैं तो उदाहरण के देने कहूँगा कि जो पालघर डिस्ट्रिक्ट है उसके बगल में नासिक डिस्ट्रिक्ट है, उसके बगल में जो है नंदुरबार डिस्ट्रिक्ट है महाराष्ट्र का, ये पूरा वनवासी क्षेत्र है, वो अपर साइड इसका।
हम्म। हम्म, हम्म, अच्छा। हम्म, हम्म।
गुजरात में भी डांग डिस्ट्रिक्ट है जो उसी को लगा हुआ है।
अच्छा।
मध्य प्रदेश में झाबुआ डिस्ट्रिक्ट है, उसके बाद छत्तीसगढ़, झारखंड और ओडिशा, ये जो स्ट्रेट लाइन है ये व्हाइट बेल्ट के नाम से जाना जाता है क्रिश्चियन वर्ल्ड में, White belt.
हम्म, हम्म। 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 अच्छा, व्हाइट बेल्ट। अच्छा।
और इस व्हाइट बेल्ट को जो है, यानी इसको पूरा धर्मांतरण के लिए अनुकूल जो एक तबका, एक एक स्थान है, ये माना गया है।
हम्म। हाँ, हाँ, ये पूरा इलाका जो है।
और यहाँ 42 जो सेक्ट है क्रिश्चियनिटी के, जो विश्व में फैले हुए, कोई प्रिस्बेरियन है, कोई बिलीवर है, लुथेरियन है, ऑर्थोडॉक्स है, प्रोटेस्टेंट है, कैथलिक है, ये सारे जो सेक्ट है, उपपंथ जो है क्रिश्चियनिटी के, वो यहाँ प्रीचर के रूप में काम कर रहे हैं, क्रिश्चियनिटी का फैलाव कर रहे हैं और अपना अपना जो है शक्ति बढ़ा रहे हैं।
हम्म, हम्म। हम्म। हम्म, हम्म। क्या वजह लगती है कि ये जो आपने बताया जो व्हाइट बेल्ट है, ये बहुत बड़ा इलाका अगर दिख रहा है, वजह क्या है यहाँ की?
जी। जी।
क्या भौगोलिक स्थितियां इस तरह की हैं, आर्थिक निर्धनता है, वजह क्या है कि मिशनरी जो है यहाँ पर ज्यादा फोकस कर रही है?
जी बिल्कुल, यहाँ जो ये पूरा क्षेत्र मैंने जैसे पालघर से लेके उड़ीसा तक ये जो स्ट्रेट लाइन आती है, ये वनवासी क्षेत्र है।
हम्म। हम्म। अच्छा।
और यहाँ का समुदाय जो है अल्पशिक्षित है या निर्धन है या और भी जैसे व्यवहारिकता में जो उन्नति कही जाती है वो उन्नति वहाँ उस क्षेत्र में नहीं हुई है।
हम्म। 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 नहीं हुई। अच्छा।
तो इस क्षेत्र का जो एक रहन सहन है वो एक सामाजिक रहन सहन जीवन है, वो एकदम जो है सामान्य है।
हम्म।
तो ऐसे सामान्य लोगों का जो है उनको जो है बल या प्रलोभन के द्वारा उनको अच्छी नौकरियां देने का वादा करके जो है वहाँ क्रिश्चियनिटी का प्रचार हो रहा है।
सामान, अच्छा। हम्म। हम्म।
और मैं आपको बताना चाहूँगा केवल इसी प्रकार से नहीं हो रहा है, बल के आधार पर भी हो रहा है।
हम्म। अच्छा।
वहाँ जो है ये क्रिश्चियन मिशनरीज जो होती है इनके साथ जो है जुड़े हुए हैं अर्बन नक्सलाइट्स, इनके साथ जुड़े हुए हैं नक्सलाइट्स, और ये पूरा जो है एंटी हिंदू फोर्सेस ने जो है इस व्हाइट बेल्ट को जो है अपनाया है।
हम्म। हम्म। हम्म, हम्म। हम्म। अच्छा। हम्म, हम्म।
उसने अब जो ये फादर स्टैन को जो अरेस्ट हुआ था 2018 में, अर्बन नक्सलाइट को महाराष्ट्र में जो 5 लोगों को अरेस्ट हुआ था, उसमें एक फादर स्टैन था।
हाँ। हम्म, हम्म। अच्छा।
इन सब का जो आप एजेंडा देखेंगे तो आपको ध्यान में आएगा कि कहीं ना कहीं ये एंटी इंडिया मूवमेंट चल रहा है वनवासी क्षेत्रों को लेके।
अच्छा।
ये व्हाइट बेल्ट जो है पूरा जो है एंटी इंडिया फोर्स में उन, उनका फोर्सेस का जो है एक गढ़ा गढ़ बन गया है।
हम्म, हम्म। अच्छा। ये अच्छा, गढ़ बन गया। आपने एक जिक्र किया था कि जो अभी झारखंड की जो घटना हुई है, जो अंकिता की हत्या हुई, इस तरह की घटनाएं, जैसे आपने खुद बताया कि आरटीआई में खुलासा हुआ है कि 22 ऐसे मामले महाराष्ट्र से आए हैं जिसमें जबरन धर्मांतरण कराने का, खासकर लड़कियों को इस तरह का मामला है।
जी। जी।
ये कितना सीरियस है और सरकार इसमें किस तरह की भूमिका निभा रही है?
जी देखिए, सीरियस इसीलिए है क्योंकि एक रेट कार्ड ही प्रकाशित हुआ है कि यदि ब्राह्मण कन्या है तो उसको जो है 8 लाख मिलेंगे, पंजाबी ब्राह्मण है तो उसको 7 लाख मिलेंगे, गुजराती कन्या है तो उसको जो
हम्म। नहीं, इसको थोड़ा सा ये समझाइए कि रेट कार्ड क्या है एक्चुअली।
देखिए, जो एक फैनेटिक मुस्लिम समुदाय है, तो वो फैनेटिक मुस्लिम समुदाय ने एक घोषणा कर दी है कि भारत में हम लोग जो है जगह जगह जो युवतियां हैं या हिंदू कन्याएं हैं उनका जो है हम निकाह करेंगे और उनके जो है, उनके गर्भ से हम मुसलमानों का पैदाइश करेंगे या उनको जो है इस्लाम के बंदे बनाएंगे।
हम्म। हम्म। हम्म, हम्म। अच्छा। बनाएंगे। अच्छा।
तो एक षड्यंत्र के तहत विशेष इतना अरब राष्ट्रों से इतना बड़ा पैसा आ रहा है इस षड्यंत्र के लिए, तो जो बच्चे जो मुसलमान की जो फैनेटिक मुस्लिम हैं उनको प्रॉपर प्रशिक्षण दिया जाता है, इस्लाम का प्रशिक्षण दिया जाता है और उनको जो है लड़कियों को जो है अपने फांसे में अटकाने के लिए या झूठा प्रेम करने के लिए उनको अलग-अलग सहूलतें दी जाती है।
हम्म। हम्म, हम्म। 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 अच्छा।
और इसके लिए जो है एक बड़ी व्यवस्था बनाई गई है।
हम्म।
आपको मैं बताना चाहूँ, उसके लिए एक रेट कार्ड बनाया गया है कि आप यदि ब्राह्मण कन्या है और उसको जो है आप अपने उसके लिए शादी के लिए आप उसको ये कर लेते तो उसको 8 लाख रुपए मिलेंगे शादी के बाद।
हम्म। अच्छा।
कोई गुजराती कन्या है, जैन मारवाड़ी कन्या है तो उसके लिए 6 लाख मिलेंगे।
अच्छा।
यदि बौद्ध दलित लड़की है तो उसके लिए 4 लाख मिलेंगे।
हम्म, हम्म।
तो इस प्रकार से हर यदि आप हिंदू कन्या हैं और उसको आप उससे शादी कर लेते हैं, निकाह कर लेते हैं, तो आपको जो है इतना पैसा आपको फॉरेन कंट्रीज से आएगा।
हम्म। हम्म।
और ये रेट कार्ड छपा हुआ है अलग-अलग मैगजीन्स में, उर्दू मैगजीन्स में प्रकाशित हुआ है।
अच्छा। अच्छा। हम्म, हम्म।
तो इसलिए सजग होने की आवश्यकता है। मुझे लगता है क्योंकि केवल हमारे पास 22 आंकड़े हैं, लेकिन इतने सारे, क्योंकि पुलिस कंप्लेंट करने के लिए कितने लोग जाते हैं?
कितने लोग जाते हैं? हम्म हम्म।
एक बेटी जब दूसरे के घर में भाग जाती है तो पुलिस कंप्लेंट कोई नहीं करता है, बस एक परसेंट लोग करते हैं।
हम्म हम्म।
तो इसका जो आंकड़ा है वो सत्य आंकड़ा तो हम आज जान भी नहीं सकते, इतनी गंभीर परिस्थिति है।
हम्म
और मैंने बताया कि राजनीति में आपने पूछा था कि राजनीतिज्ञों से क्या अपेक्षा है, तो हमने इस विषय में पहल की, सभी राजनीतिक पार्टियों के लोगों से हम मिले, उनको हमने इस विषय में जानकारी दी।
हम्म। हम्म।
और अच्छी बात यह है कि पिछले सप्ताह में, दो सप्ताह पूर्व माननीय विधायक नितेश राणे जी ने इसको विधानसभा में मुद्दा उठाया और उसने उन्होंने स्पष्ट रूप में कहा, पालघर का भी जिक्र उन्होंने किया।
हम्म। हम्म। विधानसभा में उठाया था, हाँ बिल्कुल। हम्म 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 हम्म।
और अब हम चाहते हैं कि महाराष्ट्र सरकार इस विषय में पहल करे, एक अच्छा धर्मांतरण बंदी कानून लाए।
हम्म।
योगी शासन ने वहाँ, योगी जी के शासन ने वहाँ पहल की हुए, उसी का रिप्लिका यदि बनता है ये बिल तब भी चलेगा, लेकिन यहाँ अब कड़े जो धर्मांतरण बंदी कानून की आवश्यकता है, ऐसा हमारा कहना है।
हम्म। हम्म। अब जब हिंदुत्ववादी सरकार आ गई है, hindutva के नाम पर आ गई है सरकार, तो आपको कितनी उम्मीद लग रही है कि ये सरकार निश्चित तौर पर कुछ ना कुछ इसके बारे में गंभीर पहल करेगी?
देखिए, पिछले कुछ वर्षों से जब हम उदाहरण देख रहे हैं, सीए एक्ट बना, हम लोग इस प्रक्रिया में थे, पाँच वर्ष होम मिनिस्ट्री के साथ मीटिंग में थे।
हम्म।
सीए एक्ट जब वो पाकिस्तान और अफगानिस्तान का जिक्र 1955 का जो एक्ट है बेसिकली, तो उस एक्ट में अब बदलाव हुआ है, अमेंडमेंट हुआ है।
हाँ, हाँ, हाँ। हम्म।
उसमें बांग्लादेश का कोई उल्लेख नहीं था, क्योंकि 1955 में बांग्लादेश बना ही नहीं था।
अच्छा। हम्म, हम्म।
हम लोगों ने सरकार को ज्ञापन दिया, सरकार से बातचीत की, फिर सरकार ने बांग्लादेशी शरणार्थी हिंदुओं की बैठक बुलाने के लिए हमें कहा, हमने वो तीस संगठनों को बुलाया और उसके बाद बांग्लादेश का नाम भी जिक्र उस कानून में आया।
हम्म। हम्म, हम्म।
तो पूरे पाँच, दो हज़ार चौदह से लेके उन्नीस तक हम इस सारी प्रक्रिया में थे।
हम्म।
और 2020 में जब होम मिनिस्टर बदले गए अमित शाह जी, तो उन्होंने वो सीए कानून लाया।
हम्म, अमित शाह जी, हाँ। हम्म।
तो एक अच्छा हमें ध्यान में आया कि हिंदू संगठनों की बात अब सुनी जा रही है, तो एक अच्छा बात हुआ।
सुनी जा रही है, बिल्कुल।
उसके बाद मैंने देखा कि आपने देखा होगा कि भव्य राम जन्मभूमि का निर्माण अब हो रहा है, काशी में कॉरिडोर बन गया है, तो अच्छे कानून अब बन रहे हैं, अच्छी व्यवस्थाएं बन रही है।
हम्म, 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 हम्म। बिल्कुल, हाँ। हम्म।
तो एक कहीं ना कहीं सरकार ने साहस सीए कानून के बाद दिखाया है। तो हमें लगता है कि एक hindutva के लिए अनुकूल जो कानून है, जैसे समान नागरिक कानून की बात होती है, जनसंख्या नियंत्रण कानून की बात होती है, एनआरसी की का बात होती है, तो ये सारे जो अच्छे धर्मांतरण बंदी जो राष्ट्रव्यापी बनना चाहिए, तो ये तमाम अपेक्षाएं हिंदू संगठनों को भारत सरकार से है, क्योंकि उन्होंने इस विषय में पहल शुरू कर दी है।
नियंत्रण कानून के बाद, हाँ, हम्म। हम्म, हम्म। जो तमाम मुद्दे आपने गिनाए, जैसे धर्मांतरण कानून हो गया, लव जिहाद के खिलाफ ये ये जो नियंत्रण कानून होना चाहिए और जो समान नागरिक कानून होने चाहिए, sanatansanstha की भूमिका किस तरह की है इसमें? किस तरह से आप लोग इस अभियान को चला रहे हैं कि जागरूकता भी बढ़े और सरकार इस पर कानूनी पहल भी करे?
देखिए, सबसे पहले तो हम सरकारों से लगभग हमारे यहाँ हम हर सप्ताह में, हर महीने में पहले रविवार को हम भारत के लगभग 25 से 50 क्षेत्रों से भारत सरकार को ज्ञापन देते हैं, जिसमें हम अलग-अलग क्षेत्रों में जो उस राज्य, उस माह में जो घटना घटी होती है hindutva के विषय में, उसके संदर्भ में एक लीगल डॉक्यूमेंट बना के ज्ञापन के रूप में सरकार को देते हैं।
हम्म। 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 अच्छा। हम्म।
जैसे हमने इतिहास के विकृतीकरण के विषय में भी कानून बनाने या बदलाव के दृष्टिकोण से हमारे ज्ञापन पर काम हुआ।
हम्म।
तो जैसे धर्मांतरण बंदी है, उस पर भी अब काम हो रहा है।
हम्म।
उसके बाद जो है समान नागरिक कानून, जनसंख्या नियंत्रण कानून, तो ज्ञापन के द्वारा सरकार से चर्चा होना करना ये एक प्रक्रिया है।
हम्म।
दूसरा, हिंदू संगठनों का सम्मेलन हम हर साल गोवा में लेते हैं।
हम्म, हम्म।
लगभग 500 से अधिक हिंदू संगठनों की हमने एक श्रृंखला बनाई है, जो भारत, नेपाल, बांग्लादेश इन देशों से जो 500 से अधिक संगठन है, जो कश्मीर से है, केरल से है, अरुणाचल से है, असम से, यानी पूरे भारत को बात कर लेते हैं।
हम्म। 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 हम्म,
ऐसे संगठनों का एक यूनियन बनाया है जिसके द्वारा हम सरकार से हर साल में एक बार डिमांड करते हैं और उसमें हमने कानून, कश्मीरी हिंदुओं का पुनर्वास हो, इस दृष्टिकोण से सरकार से बातचीत चल रही है।
हम्म।
उसके बाद जो है अलग अलग कानून, गो हत्या बंदी कानून बनना चाहिए का, उसके लिए हमने सरकार को ज्ञापन दिया है, डिमांड की है।
हम्म।
तो ये हिंदू सम्मेलन का जो हमारे हमने बनाया हुआ एक बड़ा ढांचा है, उसकी बड़ी, क्योंकि हम हर साल सात दिन बैठते हैं, चर्चा करते हैं, रेजोल्यूशन पास करते हैं और वो सरकार उस पर वो पढ़ती है, चर्चा एक होती है, सीए कानून जो बना है उसी का फल है।
हम्म। अच्छा। हम्म।
तो हम ये सारी चीज़ें जो है, जो पिछले पाँच छः सात आठ वर्षों से अलग अलग प्रकार से अलग अलग माध्यमों से सरकार के पास जा रहे हैं।
हम्म।
फिर वो रविवार का पहले हर महीने का पहला रविवार हो या साल में एक बार जो हिंदू संगठनों का सम्मेलन हो, तो इसके बाद हम सरकार से लीगल स्तर पे बात करते हैं और सरकार फिर वो ज्ञापन पढ़ती है, लीगल गाइडेंस लेती है और फिर जो है तीन चार वर्षों में, दो चार वर्षों में उसमें बदलाव होते हैं या कुछ अच्छा कुछ प्रतिफल हमें दिखता है।
हम्म।
तो ये ऐसा काम चल रहा है।
एक दौर था जब जय श्री राम या हिंदू हिंदुइज्म का नाम लेने पर लोगों को सांप्रदायिक कहा जाता था। आज आपको लगता है माहौल बदल रहा है और नई पीढ़ी, लेकिन आज भी नई पीढ़ी को, नई पीढ़ी में तमाम विसंगतियां हैं, वो इस चीज़ को लेकर एक तरह का आडंबर मानती है। आप नई पीढ़ी को कैसे इससे जोड़ने की कोशिश कर रहे हैं?
देखिए, सबसे महत्वपूर्ण ये होता है कि काल जो होता है बड़ा, उसमें काल कालाय तस्मै नमः कहा जाता है, तो काल का बड़ा अपना महत्व होता है।
हम्म। हम्म, हम्म, हम्म।
तो मैं युवा पीढ़ी को या आज की पीढ़ी को यही बताना चाहूँगा कि एक काल ऐसा था जब ब्रिटिशों का काल था तो वंदे मातरम की घोषणा देना भी अपराध था।
हम्म।
आज हम लोग जो है हर घर तिरंगा की बात करते हैं, बड़े शान से घर में तिरंगा लताते, वंदे मातरम कहते हैं।
बिल्कुल, हम्म। हम्म, हम्म, हम्म।
उसी प्रकार से जय श्री राम कहना है दो हज़ार बीस पच्चीस साल पहले एक बड़ा अपराध माना जाता था, पुलिस की लाठियां खानी पड़ती थी।
बिल्कुल, हम्म, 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 बिल्कुल, हम्म।
आपको पता है कार सेवक जो थे यूपी गवर्नमेंट में, तो बहुत लोगों ने सही है इस प्रकार की बातें।
हम्म।
आज भी ममता बनर्जी के राज्य में आप जाएंगे तो आपके पीछे पुलिस लग जाती है।
तो ऐसा हो रहा है, बिल्कुल, हम्म, हम्म।
तो ये काल है, लेकिन आने वाला काल हिंदू समाज के लिए अनुकूल काल है और जय श्री राम का नारा भगवान का नारा है।
हम्म। हम्म।
तो देखिए भगवान अपना अपना कार्य करता है। आप ज्ञानव्यापी में देखिए, आप काशी कॉरिडोर बनने के बाद ज्ञानव्यापी में शिवलिंग प्रकट हो गए हैं, तो काल अपना काम कर रहा है।
बिल्कुल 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 काम कर रहा है।
आज की पीढ़ी ने इतना ही करना है कि हिंदू राष्ट्र के लिए योगदान देना है, क्योंकि विश्व में एक सौ सत्तावन ईसाई राष्ट्र है, विश्व में मुस्लिमों के इस्लाम के बावन राष्ट्र है, यहूदियों का अपना एक इजराइल नाम का राष्ट्र है, बौद्धों के बारह राष्ट्र है, लेकिन सनातन राष्ट्र एक भी पूरे पृथ्वी पर नहीं है।
हम्म।
जो नेपाल था वो भी समाप्त हो चुका है, वो भी सेक्युलर बन गया है।
हम्म हम्म।
तो ऐसी स्थिति में आज की पीढ़ी, हमारी पीढ़ी का कुछ ना कुछ महत्व है कि जिन्होंने अपने काल में, अपने जीवन में इस हिंदू राष्ट्र का सपना साकार होते हुए देखना चाहिए, क्योंकि पृथ्वी पर वाजिब है एक तो हिंदू राष्ट्र होना चाहिए, यदि सबके अपने अपने राष्ट्र है। तो इसी दृष्टिकोण से मैं सभी दर्शकों से भी योगदान चाहूंगा, श्रोताओं से योगदान चाहूंगा कि हिंदू राष्ट्र के लिए आप अपने हृदय से उस कार्य में, इस अभियान से जुड़ जाइए, क्षमता है तो योगदान दीजिए।
आखिरी दो सवाल सर, इस इसमें मारिए मत, बहुत सेंसिटिव धम की आवाज़ आ रही है। आखिरी दो सवाल सर आपसे। एक तो आपने जो पहले बातचीत में जिक्र किया कि इस देश का कानून अल्पसंख्यकों को मदरसा चलाने की अनुमति देता है, वहाँ पर कुरान पढ़ाने की अनुमति देता है और जो मिशनरी स्कूल हैं वहाँ पर बाइबल पढ़ाए जाते हैं, लेकिन जो अल्पसंख्यक समाज है या जो दूसरे जो विद्यालय हैं वहाँ पर कोई भी हिंदू धर्म का कोई ग्रंथ या कोई भी पुस्तक नहीं पढ़ाई जाती। आपको लगता है कि अब ये समय है जब हिंदुओं के धार्मिक उत्थान के लिए वहां पर उनके ग्रंथ और पुराण और दूसरे जो उससे साहित्य है वो पढ़ाए जाने चाहिए?
बिल्कुल ये समय सही है। मैं आपको बाजू का जो राष्ट्र है बांग्ला बांग्लादेश, उसका मैं जिक्र करूंगा।
हम्म।
बांग्लादेश में आज भी पहली से दसवीं कक्षा तक मुसलमानों के लिए उनकी कुरान हदीस पढ़ाया जाता है और पहली से दसवीं कक्षा तक वहाँ जो है गीता जी या रामचरितमानस या हमारे यहाँ राम महाभारत ये पढ़ाया जाता है।
अच्छा। हम्म।
तो बाजू में इस्लामिक कंट्री होने के बावजूद भी वहाँ के हिंदुओं को धर्म शिक्षा से वंचित नहीं रखा है।
हम्म हम्म।
लेकिन पचहत्तर वर्षों में भारत हिंदू राष्ट्र होने के बावजूद भी यहाँ हमें धर्म शिक्षा से वंचित रखा है। तो ये सही समय है कि जहाँ राष्ट्रवादी सरकार आज आई हुई है, hindutva के विषय में अलग अलग निर्णय हो रहे हैं, तो हम चाहते हैं कि नई शिक्षा नीति सरकार ने लाने का प्रयास किया है, अब हिंदू शिक्षा नीति को भी सरकार अपनाए, ऐसी हमारी भावना है।
आखिर में सर क्या संदेश देना चाहेंगे आप उन लोगों को जो आज भी sanatansanstha के मिशन को किसी और नज़रिए से देखते हैं, नकारात्मक नज़रिए से देखते हैं, आडंबर देखते हैं, या उनको ऐसा लगता है कि कहीं ना कहीं सेकुलर देश में, सेकुलर भारत में इस तरह के प्रयास, हिंदू राष्ट्र बनाने के प्रयास जो है नकारात्मक हैं और ये आने वाले जो समृद्ध और आधुनिक भारत के लिए ठीक नहीं है?
देखिए, सबसे महत्वपूर्ण ये है कि मैंने जैसे काल का उदाहरण दिया था कि काल अपने आप में हावी होता है, महत्वपूर्ण होता है।
हम्म।
तो आज जो हमारे दृष्टि से नकारात्मक देखते हैं वो कभी ना कभी सकारात्मक होंगे, क्योंकि आपने मोदी जी का कार्यकाल देखा होगा जब वो सीएम बने थे गुजरात के, उस समय वो निगेटिव जब उनका पूरा माहौल ही निगेटिव था, पॉलिटिकली वो हैरेस किया जा रहा था, सेंट्रल गवर्नमेंट उनके खिलाफ थी, पुलिस उनके खिलाफ थी, सीबीआई उनके खिलाफ थी।
हम्म। हम्म हम्म। बिल्कुल।
आज वो सबसे भारत के लोकप्रिय देश के प्रधानमंत्री है, प्रधान सेवक बन चुके हैं।
हम्म हम्म।
तो काल अपने आप में कार्य करता है।
हम्म।
लेकिन दूसरी बात, जब सेकुलर की निज्म की बात आती है तो मैं आप सभी के भ्रमों को तोड़ना चाहता हूँ कि देखिए, हमारे प्रियम्बल में सेकुलर शब्द जरूर है, परंतु हमारा वो जो प्रियम्बल है उसके सेकुलर शब्द 1976 में डाला गया है, इंदिरा गांधी ने वो डाला है, फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट करके डाला है।
हम्म। हम्म। अच्छा। हम्म।
यानी मूल संविधान जो 1950 में भारत के नागरिकों ने, we the people of India, हम भारत के नागरिकों ने उसको आत्मार्पित किया है जो संविधान, उसमें कहीं भी सेकुलर वर्ड नहीं था।
हम्म। बिल्कुल बिल्कुल। हम्म
ये तो 1976 में इंदिरा गांधी को कोई अधिकार नहीं है कि हमारे संविधान में हमने जो बनाया है उसमें अपना जो है डाले सेकुलर शब्द।
हम्म। हम्म।
दूसरा, सेकुलर कोई भी संविधान में कोई शब्द डाला जाता है तो उसका डेफिनेशन देना अनिवार्य होता है। इंदिरा गांधी ने जब ये सेकुलर शब्द को जोड़ा प्रियम्बल में तो उसका कोई डेफिनेशन हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में लिखा नहीं है। सेकुलर कौन है? भारत की जनता सेकुलर है, भारत का देश सेकुलर है, भारत का संविधान सेकुलर है या भारत का नागरिक सेकुलर है, इसके विषय में कोई चर्चा पूरे संविधान में नहीं है।
संविधान से बिल्कुल।
आज भी जो है इसीलिए एक कंफ्यूजन बढ़ा हुआ है कि जुडिशरी में कंफ्यूजन है, एकेडमिया में कंफ्यूजन है, मीडिया में कंफ्यूजन है कि सेकुलरिज्म यानी क्या।
बिल्कुल। क्या? बिल्कुल।
तो हिंदुओं को अन्याय करना ये सेकुलरिज्म तो है नहीं।
हम्म हम्म हम्म।
सेकुलरिज्म का अर्थ जो तो क्रिश्चियन कंसेप्ट है ना, ये तो भारत में तो ये कंसेप्ट ही नहीं है, वर्ड ही नहीं भारत के संस्कृत शब्दों में, ये तो लैटिन शब्द है, सेकुलम शब्द से ये सेकुलरिज्म शब्द बना है और ये जो है ये क्रिश्चियन कंसेप्ट है।
हम्म हम्म। हम्म।
क्रिश्चियनिटी के 42 जो सेक्ट है उसमें जो है ये शब्द को बनाया गया था कि इन सब में जो है मित्रता बनी रहे, उनको कोई शासन जो है उन सभी के ओर समानता से देखे, इसलिए सेकुलर शब्द को वहां बनाया गया था।
हम्म। हम्म हम्म। हम्म।
तो कोई कैथलिक होगा, कोई प्रोटेस्टेंट होगा, कोई ऑर्थोडॉक्स होगा, तो कोई अपना बनाया नहीं। लेकिन भारत में तो ऐसा कोई क्रिश्चियनिटी के सेक्ट भी नहीं है जी।
मतलब वो संगठन के लिए बनाया गया था। हम्म हम्म।
तो यहाँ तो एक कोई शब्द की आवश्यकता भी नहीं थी और इसकी डेफिनेशन भी आज नहीं दी है। तो आप जो जान चाहते हैं कि भारत कोई सेकुलरिज्म से विकास करेगा, तो मैं बताना चाहूंगा कि वर्षों से भारत हिंदू राष्ट्र था और भारत तरक्की कर रहा था। हमारे यहाँ ही सोना निकला पहले, हमारे यहाँ सभी मेटल्स निकले।
बिल्कुल।
आपको बताऊं, 17वीं शताब्दी तक भारत का जीडीपी 34% था और ये ब्रिटिश अर्थशास्त्रियों ने घोषित किया है। पिछले 300 वर्षों में केवल जो है आज जो है चाइना या ब्रिटेन या यूरोप या अमेरिका अपनी ग्रोथ कर रहे हैं। तो जब हिंदू राष्ट्र था तब भी भारत तरक्की कर रहा था, तो आज जो है सेकुलरिज्म के नाम पे भारत तो 7% ही ग्रोथ कर रहा है केवल। तो ये कौन सी तरक्की है?
हम्म बिल्कुल।
तो हिंदू राष्ट्र आने दीजिए, आप देखिए तरक्की कैसी होगी।
सर बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत आभार आपका, आपने समय दिया, मेरे तमाम सवालों का जवाब दिया। जैसा कि आपने खुद sanatansanstha के राष्ट्रीय प्रवक्ता श्री ChetanRajhans जी से सुना कि आप हिंदू राष्ट्र आने दीजिए और उसके बाद देखिए कि भारत कैसे चहुमुखी तरक्की करता। हम उम्मीद करते हैं कि आने वाला यह समय भारत के लिए ही होगा और जो यहाँ के राजनेता और सरकारें होंगे वो निश्चित तौर पर सकारात्मक फैसला भी करेंगे।
आज की बातचीत में बस इतना ही, दीजिए हमें इजाजत, लेकिन आप ताज़ा तरीन खबरों के लिए देखते रहिए tv1 India live. नमस्कार। लेटेस्ट अपडेट्स और ताज़ा तरीन खबरों के लिए tv1 India live को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकॉन को दबाना मत भूलिए।